नमस्कार बहुत स्पागत है आपका सत्ता का महा संगराम देख रहे हैं आप मैं हो रिनू सबसे पहले बात करेंगे दुरुगे से बड़ी ख़बर की जालका लामबा के बिग्रे बोल जी हाँ प्रधान मंतरी को दी रावड की संग्या राम का नाम लेकर रावड का काम कर रहे हैं देश जल गया और वो सीता की पीछ रहे हैं देश की हजारों सीता फीडित हैं महिला कॉंग्रे सद्याक्ष्ण लामबा और इन्होंने ये बिवादित बयान दिया है और इनके बयान के बा अलकालामबा ने प्रधान मंतरी मूदी को रावड की संग्या देते हुए कहा कि राम का नाम लिका रावड का काम कर रहे हैं देश जल गया और वो सीता के पीछे रही देश के हजारों सीता फीरित हैं महिला कॉंग्रेस सध्यक्ष हैं अलकालामबा जिन्होंने ये विवादि शुका हैल कलामबा से जुड़ा जो विवादित बयान है जो इन्होंने प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के लिए विवादित बयान दिया है और इस बयान के बाद से बीजेपी हमलवार एक बार फिर से कॉंग्रेस घरती हुई नजर आ रही है सुनियाल कलामबा को अगर आपसे बात करें उनकी मूर्थियां बात करने लगे तो भगवान राम भी कहेंगे कि तो उन्हें दस साथ अन्याय किया है अपना राज धर्म नखी ने भाया हिंदू, मुस्लिम, मंदिर, मदिर एक रंग में ये देश को रखना चाहते हो बातना चाहते हो लफ्रतों मे भगवान शिरिणाम की मूर्ती भी बोई भूली, मा सीता का हरन लेकर गए भगवान रावन, क्या किया, राजपार्ट छोड़कर, मा सीता के लिए पूरी लंका आग लगा दी, खुर आप क्या कर रहे है प्रधान मंत्री जी, किती माता सीता है ने आई मांग रहे हुए अलका लामबा का विबादित बयान, प्रधान मंत्री नरेंद्र रुमूदी को रावर की संग्या दी और उसके बाद उनका यह कहना है कि ना जानी कितनी सीता हैं जो की नयाय मांग रही है निश्यत रुप से अलका लामबा का तीन दिवसी चत्रसगर प्रवास है उसके तहत अभी थोड़ी देर पहले वे भिलाई में पहुंची हुई थी जिन्होंने एक करका में शामिल हुए और उसके बाद में उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है ये बड़ा बयान सीधा प्रधान मत्री को निशाना मांते हुए कहा गया है कि जिसमें ये कहा गया कि प्रधान मत्री एक तरह से रवन के कार strategy कर रही हैं और जिस तरह से रावण जो है वो सीता के पीछे था और पूरे लंका जल गई थी ठीक उसी तरह से सब पूर देश जल रहा है देश के लोग परेशान हैं जो परेशान है जिनके और ध्यान नहीं है तो एक बड़ा बियान दिया है उन्होंने कहा कि ये भी कहा कि जिस तरह से बार बार राम के बारे में बात करते हैं लेकिन जो कर्म है उनके रावण जैसे हैं और उनको जिस तरह से राम जी कहा करते थे कि धर्म राजधर्मन निभाना चाहिए वो राजधर्मन नहीं निभा रहा है और यहीं वजह है कि उन्होंने ऐसे तमाम उधारान दिये हैं और सीधा ये कहा है सीधा प्रधान मत्री पर निशाना साथा है और उनको रावणा की संग्या दी है जे बिल्कुल बहुत शुक्रिया आपका मिठल इस जानकारी के लिए तो अब इस बयान के बाद से अलकालांबा भी घिर्दी नजरारी इनके साथ पूरी कॉंग्रिस पार्टी जाने कितनी सीधा है जो की अपने न्याय का इनतजार कर रही है तो राम का नाम लेकर रावण का काम कर रहे हैं देश जल गया और वो सीथा के पीछ रहे देश की हाजारों सीथा पी right हैं महिलाकौंग्रेस सध्यक्ष हैं अलकालांबवा जिन्हों ने ये विवादित बयांद दिया है हुआ कि तौप है यह देखें कि जग जगह से एक बढ़ कर एक बयान भी सामने हा रहे हैं और कॉंगरेस की तरफ से एक बार फिर से ये विवारित बयान सामने आया है कॉंगरेस प्रबक्ता अमित जी हमारे साथ जुड़ गया है इस वक्त और अमित जी आपने हाली में बयान सुना अलका लामा का जो की तीन दिन के 36 गर के प्रबास पर पहुंची है और ये बहुती आश्चर की बाते की कॉंग्रेस के जो भी प्रबक्ता है वो इतना बिवारित बयान दे कैसी देते हैं क्या बिना सोचे समझे कोई भी बयान दे देते हैं क्या उनको यह नहीं पता है कि सियासत गर्माई हुई है बी जी पी को एक अच्छा मौका चाहिए घेर देने का एक बार फिर से उन्होंने प्रधान वंत्री नरेंद्र मोधी को रावर्ण की संग्या दे दी कि इस बयान से पहले आज सोबा बयानों की शुरूबात हुई और खजराओं के अंदर मध्यप्रदेश की अध्यक्ष बीडी शर्मा जी ने बयान दिया कि प्रियंका गांधी को क्या पता मंगल सूत्र चूड़ी बिचिये और सिंदू और बिंदी का वो चिन क्या पता प् प्रियंका गांधी को क्या पता चूड़ी और बीचिये का क्या परक होता है किस तरह की वह होती है यह शर्मा परियान की शुरूबात आज भारतियंता पार्टी के अध्यक्ष बीडी शर्मा जी ने करी और हाली में अभी राजगर संसदी छेत्र में हमारे आमिच्छा जी ग्रहा मंत्री देश के बोल रहें कि दिग्विजे सिंग जी के लिए कि आशिक का जनाजा है जणाज्यों जूम-जूम के निकलो और या जञे चुनाव चल रहें है मां नर्मदा की परिक्रमा दिग्विजे सिंग्जी ने करी नंगे पैर मां नर्मदा को पूजा और उस मा भगवती को मानने वाले व्यक्ति को आप आशिक का जनाजा के रहें आप हिंदू धर्म में जनाजे का क्या आर्थ होता है ये पूछे किसी से अमिच शाजी और आज हमारे देश के प्रदान मंतरी ये बयान आपने पहले सुना होगा ये कहा ता मनमौन सिंग जी जब देश है तो लगातार जब बेरोजगारी नौजबान किसान महिला अत्याचार पर बात हो रही है विकास पर बात होनी चाहिए और आज इस तरह मंगल शूत्र चूड़ी हिंदू बिंदी हिंदू मुसल्मान धर्म इन सब सारी बातों पर पूरे चुनाव को मोड़ने की संक्या हा रही है तो मैं समझता हूँ के बयान तो कहीं ना कहीं भारती जनता पार्टी से लेकर कई नेताओं के बिगड़े बोल की तरह चल रहे हैं जी बीजेपी का भी पक्षु जान लेते हैं सर यह विबादित बयान तो ही पहला रियक्शन बीजेपी का इस पर जी नमशकार राम राम लिए भारती जनता पारिटी इस पर रूप से ये मान करके चल रही है कि कांग्रेस अब जो भी बाते कर रही है देश की जनता भी यह मानती है कि ये सारे वखलाहिट में बोल रहे सारे लोग इनकी बॉखलाहट इसको नजर आ रही है चतिस गड़ के संदर्प से मैं बात करता हूं चुकि मैं चतिस गड़ ले हूं तो चतिस गड़ का एक महत्वपुड मिशे था इनके जो चुनाव लड़ रहे जो हमारे प्रत्यासीर के बस्तर के रहे कांग्रिस के कवास् करने वाले हैं वह वह तो और दो कदम आगे बढ़ करके उन्होंने कहा कि ऐसा सांसची जो मोधी का सर पोड़ सके लाठी लेकर उनके सामने खड़े रहे तो यह किस प्रकार की बयान वाजी है यह बयान वाजी कहां से आप ले आते हो और सिंदूर की बात कर रहे हैं पूछ कि लीवी कि क्या उन्होंने कभी बिंदी लगाई है मांग भरी है बिच्या पहना है पायल पहना है इस पर यह राजनीती गरवाई हुई है जी देखिए वो इस पश्ट रूप से कह रहे हैं माननी हमारे निता है शर्मा जी वो इस पश्ट रूप से कह रहे हैं आप एक बा तो भई आप एक और देखेंगे सैंग पित्रोदा का बयान तो सुनिये वो क्या बोलना चाह रहे हैं तो कह रहे हैं कि इस तरी धन पर भी कांग्रेस की नजर आ गई अरे भैया यहां पर किसी के हिस्से का अधा वह यह जबती वाली बात नहीं यहां तो महिला है पहने माता है जो है उस पैसे बचा करके आने वाली पीडियों के लिए रखती है कि मैं अपनी नातन को तूंगी अपने बिल्कुल बिल्कुल सहीगा आपने और रोकना चाहूंगे आपको दरसल में सीधे रुक करना होगा टीकम गड़का लोटूंगी मैं आपके पास कुछ और हम सवाल यह ठीकम गड़ जिले का बमहरी गाओं है वहां पर में मौझूद हूँ और जिस पोलिंग बूट पो लगबग 50-55% यहां पर अभी तक हुआ है अगर पोलिंग की मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि लगबग लगबग खाली पड़े हुए हैं एकका दुक्का कि अब बता हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे बोट करने नहीं है अपो क्या लगता है कि जो लोग बोट करने नहीं आ रहे हैं और आप लोग उनसे कैसे अपील करते हैं जो लोग बोट करने आ रहे हैं और अभी परिवेतन की लहरत जितना भी मत्दान अभी जितने परशेंट हुआ है उसमें 60% कांगरेस का बोट हुआ है बिल्कुल आप बताएं आप भी आमद्दान करने पहुचे थे क्या मुद्दे हैं आपके जहन में किन मुद्दों को लेकर आप बोट कर रहे हैं बेरोजगारी है जी सबसे जादा बेरोजगारी है हर जगह देखलो आप बताएं कि क्या मुद्दे हैं इस बार के बोट करने के बीजेपी के प्रत्यासियों कॉंग्रेस के प्रताइएं दोनों अपने जीत का दावा कर रहे हैं सरे हां तो कोई मुद्दी नहीं है यहां सब बेस्ट है राम राज चल रहा है हमारे बीजन खजी जी तो इतने अच्छे हैं कि पंदा साल में लगवा कम लोगों को देखने ही नहीं आया है पंदा साल ते लगवा क्वानी की वरस्ता है यहां का किसान इतना खोस है कि हर घर में सकाल पीजों सफाई रखी है जबूरती नहीं है कुछ करने की क्या लगता है कि मुद्दे क्या रहेंगे इस बार आप लोग जो बोट करने आए तो मुद्दे ऐसे कौनों बिश्यस नहीं है जो हम लोगों के लिए है हिंदुओं के लिए सब में बड़ा है राम मंदर इससे बड़ा कोई नहीं है कोई काम नहीं है जो 55-500 साल से पता नहीं था के कहा है राम मंदर क्या है यह भी तो राम राजा की धरती है यह तो नहीं यह भी राम राजा की धरती है यहां तो क्या रोजगार विकास से कोई नाता नहीं है इनका शेलेंद्र पूछे आइद्धिया में कि के लिए जैसे हम लोग आदमी जो बाहर जाता है यहां हम लोग केसान हैं किसानों के लिए तो जैसे हम लोग खेती करते हैं तो रहल कि लिए हम लोगों को भी आदमियों की जरूरत पढ़ती है तो बोग कहते हैं उनी डजाही चाहिए हमें आठ्सोнд यहmos metya उल्जा माहर क्सान कहां करने wiele लेकर लिकन अब तक मद्दन जो हुआ है वोगत अच्छा वी तक फिलाल नहीं का चासकता है बिल्कुल बिल्कुल और यही काफी आश्चर की बात है इतना जादा पॉलिटिकल पाटी ने प्रचार किया प्रसार किया शेलेंदर और उसके बाद अगर ऐसी तस्वीरे सामने आ रही हैं सुबह से ही बार बार यह अपील की जा रही है कि आप बढ़ चड़ कर मतदान करिये और जरूर करिये आपका एक वोट देश की प्रगती में अगरिसर बिलकुल काम करेगा और सबको यह लग जाता है कि शायद हमारा एक वोट क्या कर लेगा लेकिन आपको नहीं मालूम है कि आपका एक वोट कितना कीमती है और शेलेंदर आप लगता जुड़े नहीं आगे भी पबिक रियक्शन भी लीजेगा लेकिन अभी हम सीधर रुक करेंगे आमिजी के पास और सुनील जी भी हमारे साथ जुड़े हुए बीजेपी प्रवक्तन है आप तो पहले सुनील जी आपके पास आते हैं तमाम बड़े स्टार प्रचारक महुंचे हैं च्छतिसगर की धरती में भी चार किया गया है उसके बाद हालाकि च्छतिसगर का वोटिंग परसेंटेज ठीक है लेकिन पिछरी बार की तुलना में इस बार कम ही है ऐसा क्यों सर इस बार तो और जादा बढ़ जाना चाहिए था उत्साह के साथ वोट होना चाहिए था च्छतिसगर में काफी उत्साह का माहौल है और अभी कुछ समय बाकी है वोटिंग परसेंट और अंतीम जब आकड़े आएंगे तो लगभग देखेगा च्छतिसगर में जो उत्साह बना हुगा वो उत्साह पूरी तरीके से दिखाई देगा अंतीम आकड़ों में करीड सुबा से वोटिंग शुरूए साथ बज़े से और अभी चार बज चुके हैं अब कितना मुश्किल से एक घंटा और बाकी है और इसमें कितना वोटिंग परसेंट यह और बढ़ेगा भी मददान के इंदरों में देखेंगे लंबी-लंबी कतारे होती और लोग तस्ति वह हैं लेकिन इस दार इस्तिती थोड़ी सी उलट है जो नकसल प्रभाविश छेत्र हैं सुनील जी जो नकसल प्रभाविश चेत्र हैं वहाँ पर तीन बज़े की बाद बोटिंग बंद हो ग लेंगे उनसे भी जानेंगे की रियक्शन के आखिरकार मतदान कम क्यों हो रहा है विचानी विशह है ये कॉंग्रेस के लिए भी क्योंकि अगर वोट बीजेपी की तरफ नहीं जा रहा है तो कॉंग्रेस के पास क्यों नहीं आ रहा है क्यों जनता इतनी निराश है कि वोट तर हर पूलिंग पर पार करेंगे लेकिन वो घर पे सोबा बोट डाल का टीवी देख रहा है नास्ता कर रहा है और टीवी पर कह रहा है कि हम बैट के चार सो पार हो गए तो इसलिए वो जो भारती जनता पार्टी और दूसरे राजनेतिक दलों का मोबलाईशन होता है उसमें बारती जनता पार्टी के जूट, प्रलोभन, मंगल सूत्र, हल के जबाब और जो कहीं न कहीं बरती, बेरोजगारी, किसानों की समस्या और खासकर आप देखिए कि मद्धिपरदेश में अभी होशंगाबाद को छोड़के कहीं भी 50% से उपर मद्दान अभी नहीं हुआ ह तो इसका सीधा इसपस्ट होता है कि जो वहाँ के प्रतियाशी है, उसके खिलाब वहाँ की जनता की नाराजगी है, वो ये नाराज है इस बात से के लोग मुद्दों पर छोड़कर, लोग रममंदिर पर, मजजित पर, हिंदू पर, मुसल्मान पर, मंगल सूत्र पर, इन बातों पर चुनाओ को ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो जागरुक मत दाता मद्दिपृदेश का है, वो जो चाहता है, वो जो चाहता है, बीजेपी कॉंग्रेस, कॉंग्रेस खेल रही है, कॉंग्रेस बीजेपी, बीजेपी करती है, अपने अस्वल मुद्दे उनकी पहली प्राथ मिखता है रोटी कपड़ा मकान उनको खुद मिल जागा एक एक बातोई बात में छोटा सा सर्वे है जिसमें मिडल क्लास का ये कहना है कि हमारी जरूरते जो है वो हमें खुद पूरी करनी पड़ रही है क्योंकि रोजगार मिला नहीं है अगर ये मिडल क प्राथ को क्यों नहीं ये सोचा कि जो वर्ग नराज बीजेपी से जो आहत है अपने आपको ठगा मैसूस कर रहा है कि हमको रोजगार नहीं मिला जो बादक किया गया था तो उस पर काम करना चाहिए निसंदे आप अगर देखेंगे तो नौजवानों की भीड लगी हुई है और किसानों की भीड लगी हुई है जो पीडित है जो अपने जिसके हर घर में प्रती घर में बेरोजगारी है वो बोट डालने जरूर निकला है उसका परिवार निकला है जिस तरीके जो किसान अपन कर रहा है कि हम काई को बोट डालने जाए बीजेपी 400 पार हो रही है लेकिन जिसे चिंता है अपने बोट की जिसे चिंता है अपनी बेरोजगारी की जिसे चिंता है महंगाई की जिसे चिंता है उसकिसान को बेटी की शादी की वो सारे व्यक्ति बोट डालने निकल रहे हैं इ आप यह देखी कि छेट्यों परमदान हो रहा है छत्यजगर की तीन सीडों परमदान है और छत्य गड़ गोड़ नकसल फृब्भविश चेत्रों में मतदान हो रहा है। बाप जोन दुसके चत्रı गड़ में वोटिंग प्रितिशत मड़् परिदेश की तुलना में कहीं नौकरियों को अगले 30 दिन में भरने का काम करेंगे अपरादों पर कानून की विवस्ता करेंगे ये जो हताशा है आप देखिए कि इस बार महिलाओं का वोटा परसेंटेज जो हमारी बेने बढ़ चड़ का रिस्सा लेती हैं वो महिलाओं का वोटा परसेंटेज कम होता जा कर भारतियंता पार्टी के लोग हल्की जबान का पुद निराशा है लेकिन जागरुक म determination की लख कर रहे हैं उन कि वोट की कीमत उनके लिए क्या कीमत नहीं बोलेंगे बहुत वैल्यूबल है मुलवान है उनका एक वोट कि लोगतंतर की खूबसूर्ट की सी में है कि हम जाकर के मतदान करें मेरा अगरा निवेदन है जिन शेतरों में चल रहा है कुछ समय बाकी है भारती जलता पार्टी के जोर से मैं आगरा करना चाहता हूं कि आप जाएए अपने मता अधिकार का उप्योग जरूर के अब आपके विश्य में आता हूं एक हमने प्रमुख रूप से अपने भोशना पत्र में हमारे वोटी के संकल्प में जो गरंटी है उसमें कहा कि हमारे लिए चार प्रमुख जान की हमने बात कि ती गरीब युवा किसान नारी इसको लेकर के काम किया मैं बताना चाहता हूं मध्यमवर्गी अगर हम बात करते हैं तो मैं पूछना चाहरा हूं कि भई अधान मंत्रियावास किसके लिए बना आप घर-घर में सोचाला किसके लिए बना सबसे बड़ी योजना आई है OBC समाज के लिए जो मध्यमवर्गी होता है वह विश्वकर्मा योजना विश्वकर्मा योजना के अंदर में इतने सारे लाभारती जो है वह कहां से आ रहे हैं उसमें अभी स्रमिकों को जोड़ दिया उसके साथ किसान और पशुपाला के मचुवारों को स सोसल मीडिया में सारे लोग आजकल दिखाई देते हैं तो जो डेटा है वो किस प्रकार से हम आसानी से उपयोग कर पारे हैं उसका मूल कितना कम हुआ है काम बहुत हो रहा है नारियों के लिए बड़ा काम हुआ है लाड़नी लक्ष्मी योजना मध्वर्देश की बात करे 36 गड़ में महतारी वंदन योजना की बात करें या नारी शक्ती वंदन अधिनियम 33 पर 33 आरक्षर में अगरी बात लंबी लिस्ट आपने गिना दी है बाबजी दूसके अगर कोई एक भी एक्जाम निकलता है 5000 सीटे होती 5 लाख स्टुडेंट फॉर्म बढ़ने के लिए में लगे रहते हैं अब यहां से समझें कि रोजगार कितना युवाओं को मिला और बेरोजगारी कितनी फैली हुई है प्रदेश में लोटेंगे आपके पास जो कि हमें या पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुखना होगा तमाम बूतों की तस्वेरी भी आपको दिखाने यूजए टीन MP चाथ इसकार